Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So today we are doing some important MCQs. ये सब जीएस के एमसीक्यूज़ है। आज हम करेंगे important MCQs जो हमारे एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। सो, इसमें हिस्ट्री के भी एमसीक्यूज़ हैं, प्लस हमने इसमें जियो के भी एमसीक्यूज़ लाए, यानी कि जितने भी हमारे इम्पोर्टेंट एग्ज़ाम्स परस्पेक्टिव से क्वेश्चन है वो सब लाए। सो, इसमें हम थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट क्वेश्चन जो कि है लॉर्ड बुद्धा ने एनलाइटमेंट कहाँ लिया था? बोध गया में, माघाट में, सारनाथ में या कपिलवस्तु में? सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number eight, it is Bodh Gaya. थोड़े से जान लेते हैं हम बुद्धा के बारे में। जो लॉर्ड बुद्धा थे उनका जो नाम था वो था Gautam Buddha. He is the founder of Buddhism. इन्होंने बुद्धिज़्म को फाउंड किया था। अब ये बॉर्न कहाँ हुए थे, ये पैदा कहाँ हुए थे? ये पैदा हुए थे लुम्बिनी नेपाल में। लुम्बिनी नेपाल में ये पैदा हुए थे। और ये कौन सी क्लान से, अगर आपसे क्वेश्चन आए कि ये कौन सी क्लान से बिलोंग करते थे, तो ये साक्या क्षत्रिय क्लान से बिलोंग करते थे। ठीक है, इनके फादर का नाम था शुद्धोदन। इनके फादर का नाम अगर आपसे पूछे कि फादर नेम क्या था, तो उनके फादर का नाम था शुद्धोदन। शुद्धोदन इनके फादर का नाम था। इनकी मदर का नाम था महामाया। सो, अगर आपसे पूछें कि इनके जो फर्स्ट टीचर है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इनके फर्स्ट टीचर कौन थे जिन्होंने इनको पढ़ाया था, वो थे अलारा कालमा। अलारा कालमा जो थे, इन्होंने इनसे मेडिटेशन मेडिटेशन के ट्रिक्स सीखे थे। ठीक है, तो अलारा कालमा इनके जो थे फर्स्ट टीचर थे। इसके बाद इनके जो सेकंड टीचर थे वो थे उदारका रामपुत्रा। उदारका रामपुत्रा इनके सेकंड टीचर थे। इन्होंने 35 इयर्स ऑफ एज में, बुद्धा ने 35 इयर्स ऑफ एज में जो है पीपल ट्री में, जो कहाँ पे था, बोध गया में जो था, वहाँ पे इन्होंने निरांजना रिवर के पास मेडिटेशन लिया था, एनलाइटमेंट किया था। तो ये आपका ऑप्शन आ जाता है ऑप्शन ए। सो इसका ये जो था निरांजना रिवर के पास थे। ओके, सेकेंडली अगर देखें तो हमें बुद्धिस्ट काउंसिल जो है उससे भी काफ़ी क्वेश्चंस जो हैं वो पूछी जाती है। जैसे बात करें कि फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी, तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुई थी वो हुई थी राजगृहा में। ठीक है, अगर पूछे कि सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कहाँ पे हुई थी, वो हुई थी वैशाली में।
अगर पूछे थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल कहाँ पे हुई थी तो वो हुई थी पाटलिपुत्र में। और फोर्थ हुई थी कुंडलवानन कश्मीर में। सो नॉट ओनली कि आपसे ये पूछे बट बट ये भी पूछ सकते हैं कि फ़र्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के जो चेयरमैन थे या पैटर्न थे वो कौन थे? तो चेयरमैन थे महा, एक सेकेंड, जो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल के जो चेयरमैन थे वो थे महा कस्सपा और इसके जो पैटर्न थे वो थे अजात शत्रु। अगर आपसे पूछे कि अजात शत्रु कौन सी डायनेस्टी थे, थे तो वो थे हर्यंक डायनेस्टी से, हर्यंक डायनेस्टी से वो बिलोंग करते थे। फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल 483 बीसी में हुई है, ठीक है। सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल की अगर हम बात करें तो सेकंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी वैशाली में और इसके चेयरमैन थे सबाकामी और यहाँ पे काल अशोका जो थे वो इसके पैटर्न थे। थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हमारी पाटलिपुत्र में हुई है और फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल हमारी कश्मीर में हुई है। चलो सेकंड क्वेश्चन में पढ़ते हैं कि बुद्धिस्ट जो लिटरेचर है वो कौन सी लैंग्वेजेस में लिखी गई है? पाली, प्राकृत, संस्कृत या इनमें से कोई भी नहीं। सो, जो बुद्धिस्ट काउंसिल है वो पाली लैंग्वेज में लिखी गई है। बुद्धिस्ट लिटरेचर जितने भी है वो पाली लैंग्वेज में लिखी गई है। देखिए बुद्धिस्ट जो जो सेक्ट से वो दो हिस्सों में ये सेक्ट बट गए थे। एक थे हिनायाना और एक थे एक हिनायाना और एक थे महायाना, ठीक है। तो ये दो सेक्ट में जो है बट गए थे। अब ये जो है पहले वाले जो थे ये ये आइडल वर्शिप में बिलीव नहीं करते थे, बट महायाना जो थे वो आइडल वर्शिप में बिलीव करते थे। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि हिनायाना जो है वो आइडल वर्शिप में बिलीव करते हैं, महायाना जो है वो आइडल वर्शिप में बिलीव नहीं करते हैं। इनकी लैंग्वेज भी इन्होंने डिफरेंट सपोर्ट की थी। जैसे हिना ये हिनायाना जो थे इन्होंने पाली लैंग्वेज को सपोर्ट किया था एंड महायाना जो थे उन्होंने संस्कृत लैंग्वेज को सपोर्ट किया था। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the founder of Arya Samaj? Arya Samaj किसने फाउंड की थी? आर्य समाज किसने फाउंड की थी? सो, ये की थी स्वामी रामाकृष्ण परमहंस ने, विवेकानंद ने, सच्चिदानंद ने या फिर स्वामी दयानंद ने। सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन डी। इन्होंने 1875 में आर्य समाज को फाउंड किया था। इंपॉर्टेंट है ये भी याद रखिएगा। Okay, next, what is the sign language of Punjabi? Punjabi की साइन लैंग्वेज कौन सी होती है? गुरुमुखी, गुरबानी, संस्कृता या प्राकृतिक? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है गुरमुखी। ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट है कि the sun rises in India firstly कहाँ पे राइज करता है? तो वो करता है अरुणाचल प्रदेश में। ऑप्शन सी जो है वो हमारा करेक्ट है। अगर आपसे पूछे कि land of rising sun country wise, अगर कंट्री वाइज पूछे तो कंट्री वाइज कौन है? जापान है, land of rising sun. Bihu, Bihu जो है वो कौन सी स्टेट का फेमस फेस्टिवल है बिहू? सो ये है असम का। ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट है, ऑप्शन ए करेक्ट है, बिहू असम से है। सेकेंडली आ जाए कि आ, एक और क्वेश्चन आ गया हमारे गौतम बुद्धा से, चाइल्डहुड नेम इनका क्या था? तो वो था सिद्धार्था। ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट है। अभी मैंने आपको बताया कि शुद्धोधन जो था वो इनके फादर का नाम था। कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनके जो गौतम बुद्धा थे इनके बेटे का नाम क्या था, इनके सन का नाम था राहुल, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। नेक्स्ट है who is the supreme commander of Indian army force. Indian army force के सुप्रीम कमांडर कौन होते हैं? तो वो होते हैं हमारे प्रेसिडेंट। डिफेंस से रिलेटेड जो भी चीज़ें होती हैं उनके जो प्रेसिडेंट होते हैं या उनके सुप्रीम कमांडर जो होते हैं वो प्रेसिडेंट होते हैं। नेक्स्ट है इनकलाब जिंदाबाद जो स्लोगन है वो इनमें से किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने, भगत सिंह ने, चंद्रशेखर आज़ाद ने या हसरत मोहानी ने? तो इनकलाब जिंदाबाद का जो स्लोगन है, कभी-कभी स्टूडेंट जो है वो भगत सिंह के साथ जाता है, बट भगत सिंह ने इसको फेमस किया था। तो ये इनकलाब जिंदाबाद जो स्लोगन है वो कॉइन किसने किया था? वो किया था हसरत मोहानी ने, जो हमारा ऑप्शन डी है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है जलियांवाला बाग जो ट्रेजेडी हुई थी वो कब हुई थी? वो हुई थी हमारी थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल 1919 में हुई थी, ठीक है, 1990 में हुई थी। अगर आपसे पूछे कि इस टाइम पे जो वॉइस रॉय थे, ठीक है, वॉइस रॉय थे इंडिया के, तब वो कौन थे? वो थे Lord Chelmsford, Chelmsford, okay, 1919 में। तो इसके बाद जो है अगर आपसे पूछे उस टाइम पे पंजाब के, पंजाब के जो, आ, पंजाब के जो गवर्नर थे वो कौन थे? वो थे Michael O Dwyer. Michael O Dwyer जो थे वो पंजाब के उस टाइम पे चेयरमैन थे जब जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था। नेक्स्ट है आफ्टर जो कांग्रेस से छोड़ के सुभाष चंद्र बोस ने कौन से ग्रुप को ज्वाइन किया था? इसमें से कौन से ग्रुप को उन्होंने ज्वाइन किया था? जो डी ऑप्शन है वो है नन, ठीक है। तो या फिर उन्हें चलो दिल्ली ग्रुप को, आज़ाद ऑल इंड फॉरवर्ड ब्लॉक को या आज़ाद हिंद फौज को, या इनमें से किसी को भी नहीं। इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो option B, all Indian forward bloc को उन्होंने ज्वाइन किया था।
ओके, तो किया कब था? 1939 में। कहाँ पे किया था अगर आपसे पूछे तो कलकत्ता में। ठीक है, 1939 कलकत्ता में किया था। नेक्स्ट है who is the first female governor of India. First female governor of India का अगर आपसे पूछे, एनी बेसेंट है, मीरा कुमारी है, सुचेता कृपलानी है या फिर सरोजिनी नायडू है। सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा option number D, Sarojini Naidu जो है वो फर्स्ट फीमेल गवर्नर इंडिया की थी। अगर हम बात करें एनी बेसेंट की, आपको पता है कि एनी बेसेंट ने होम रूल मूवमेंट जो है वो शुरू किया था 1916 में। ठीक है, इसके बाद जो है आ, ये जो है फर्स्ट, फर्स्ट प्रेसिडेंट थी किसकी, इंडियन नेशनल कांग्रेस की, फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं। अगर हम बात करें एनी बेसेंट की न्यूज़पेपर की, तो इनके जो थी न्यूज़पेपर वो थे न्यू इंडिया और कॉमनवेल जो है वो इनके ही न्यूज़पेपर हैं। ठीक है, तो आपको ये भी याद रखना है। एंड सरोजिनी नायडू जो है वो इंडिया की first Indian women, first Indian National Congress की प्रेसिडेंट थी। तो आपको अगर इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे तो वो है सरोजिनी नायडू। एंड अगर आपको जो है पूरे कंटेक्स्ट में पूछे कि कौन थी तो वो थी एनी बेसेंट। तो इनके न्यूज़पेपर थे न्यू इंडिया एंड कॉमनवेल। 1916 में इन्होंने होम रूल मूवमेंट को भी शुरू किया था। सो, इसका विजय घाट जो है दिल्ली में वो किससे एसोसिएटेड है? लाल बहादुर शास्त्री से, महात्मा गांधी से, नेहरू से या बी आर अंबेडकर से? सो, विजय घाट जो दिल्ली में है वो किससे शुरू जो है, देखिए इसमें महात्मा गांधी तो नहीं आ सकते क्योंकि महात्मा गांधी से जो एसोसिएटेड है वो है राजघाट। ठीक है, तो राजघाट एसोसिएटेड है महात्मा गांधी से। सो, बाकी विजय घाट जो है वो एसोसिएटेड है हमारे लाल बहादुर शास्त्री से। तो इसका जो ऑप्शन है वो है option A. Which of the following consider, ये देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये करंट पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है एंड हमारे हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। एट वंडर्स में से शंघाई कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने इनमें से कौन सी और एक चीज़ को एड ऑन कर दिया गया? देखिए सात अजूबे थे हमारे पास, एक और एड ऑन कर दिया, वो कौन है? वो है statue of unity. Statue of unity को शंघाई कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया ने एट वंडर्स में डाल दिया है। तो अब स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है वो किससे रिलेटेड है अगर आपसे पूछे तो स्टैचू ऑफ यूनिटी रिलेटेड है हमारे सरदार पटेल से। ठीक है ना, सरदार पटेल से रिलेटेड है। तो आपको ये भी याद रखना है। देखिए इनको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए world statue of India inaugurate किया गया था थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2018 में। सो, इसको जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, ये केवाड़ा नर्मदा गुजरात में है। इसको आयरन मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर में इनकी जो बर्थ एनिवर्सरी है उसे यूनिटी डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सो ये इंपॉर्टेंट है कि एट अजूबों में शंघाई कॉरपोरेशन ने किसको डाला है, तो वो डाला है स्टैचू ऑफ यूनिटी को। तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को यूनिटी डे मानते हैं और आयरन मैन ऑफ इंडिया ये भी आपको याद रखना है, सरदार पटेल को बोलते हैं।
नेक्स्ट है um, Who among the following the permanent resident of permanent president of the Constituent Assembly में से कौन से इनके परमानेंट प्रेसिडेंट थे? क्या वो नेहरू थे, बी आर अंबेडकर थे, मौलाना आज़ाद थे या राजेंद्र प्रसाद थे? देखिए, इससे पहले जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठी थी तो उसमें एक इंटर्म प्रेसिडेंट बनाया गया था। इंटर्म होता है टेम्परेरी प्रेसिडेंट, तो इंटर्म प्रेसिडेंट बनाया गया था सच्चिदानंद सच्चिदानंद सिन्हा को, ठीक है। उसके बाद जो है ये इलेवन डेज तक ही रहे। उसके बाद जो है न्यू प्रेसिडेंट बने थे वो थे हमारे राजेंद्र प्रसाद। तो ऑप्शन डी जो है हमारा करेक्ट ऑप्शन होता है। नेक्स्ट है प्रीफेस, कॉन्सेप्ट ऑफ प्रीफेस हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इनमें से किसने दिया था? देखिए, हमारे JKPSI में भी काफ़ी जो है इसके रिलेटेड, प्रियम्बल के रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए थे, ठीक है ना। तो jkssb का कोई भरोसा नहीं है, आप सब कुछ पढ़ के जाइए, वो कहीं से भी क्वेश्चन उठा के डाल सकती हैं। तो इसलिए मैंने आज ये क्वेश्चंस लाए हैं कि ये जो कॉन्सेप्ट है जैसे प्रीफेस, ये हम बच्चे पढ़ के नहीं जाते हैं, बाद में जाके हम देखते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया। तो इसीलिए ये क्वेश्चंस लेके आई हूँ ताकि आपको सबको पता चल जाए कि ये जो क्वेश्चंस हैं ये कैसे बनते हैं। Preface in the Indian constitution जो है वो किसने दिया था? तो वो दिया था हमारे नेहरू ने, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट है। What is the ratio of the national flag? ये भी जो था ये करंट अफेयर से रिलेटेड है, क्योंकि जुलाई में जो नेशनल फ्लैग की बात की गई थी तो नेशनल फ्लैग की क्या पता आपसे रेशियो पूछ ले तो रेशियो क्या है उसकी, तो वो है ऑप्शन बी, ठीक है। तो इसमें जो थ्री है, थ्री इज टू टू है, थ्री जो है वो लेंथ है एंड ब्रेड्थ क्या है टू, तो थ्री इज टू टू जो है वो रेशियो है नेशनल फ्लैग की। ओके जी, नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे, जिसमें पूछा गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ये मैंने अभी आपको करंटली जो न्यूज़ में था ये मैंने आपको पढ़ाया है, तो इसका ऑप्शन है option D, that is Hague, Netherland में हमारा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का हेडक्वार्टर भी है। हिंदी दिवस, हिंदी दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? हिंदी दिवस सेलिब्रेट किया जाता है, हाँ, तो एक वो चीज़ आप पता होना चाहिए कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है इसमें जो जजेस होते हैं उनका टाइम पीरियड होता है नाइन ईयर्स, ठीक है। तो अगर पूछे कि इसमें जो टोटल जजेस होते हैं वो कितने जजेस होते हैं, तो वो फिफ्टीन जजेस होते हैं, टोटल फिफ्टीन जजेस हैं एंड नाइन ईयर्स का टाइम पीरियड होता है। नेक्स्ट है हिंदी दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? हिंदी दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो वो किया जाता है फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर को, ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। ये है which of which was the first Hindi language. अभी देखो हिंदी लैंग्वेज पूछा है ना कि ये पूछा कि फर्स्ट न्यूज़पेपर कौन सा है, तो अगर फर्स्ट न्यूज़पेपर पूछते तो वो है बंगाल गैजेट। अब आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि बंगाल गैजेट जो है वो किसने लिखा है। ओके, नेक्स्ट है जो हिंदी लैंग्वेज न्यूज़पेपर कौन सा है सबसे पहला, सो ये है उदांत मर्तांड मर्तांड। ये जो है ये सबसे पहला हिंदी लैंग्वेज न्यूज़पेपर था। अगर ये किसने किया था? ये जे के शुक्ला, जे के शुक्ला जो थे उन्होंने ये न्यूज़पेपर जो है ये प्रिंट किया था। ओके, नेक्स्ट, तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी है। ठीक है, तुलसीदास ने रामचरितमानस लिखी है कौन सी हिंदी स्क्रिप्ट में? अवधी, खड़ी बोली, देवनागरी या सूर्यमुखी, कौन सी लैंग्वेज में उन्होंने लिखी है? तो वो लिखी है option A, that is Awadhi language में उन्होंने देव जो रामचरितमानस है उसे लिखा है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है who wrote the famous song झंडा ऊंचा रहे हमारा, किसने लिखा है? क्या रविंद्रनाथ चट्टोपाध्याय ने, बंकिम चंद्र चटर्जी ने, कर्नाम मल्लेश्वरम ने या श्याम लाल गुप्ता परिषद ने, प्रसाद ने? सो, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है श्याम लाल गुप्ता प्रसाद। जो ऑप्शन डी है वो हमारा करेक्ट है। तो इन्होंने लिखा है झंडा ऊंचा रहे हमारा, जो कि हमारा एक सॉन्ग है। कौन से बुद्धिस्ट मॉन्क ने अशोका को इन्फ्लुएंस किया था, फिर उसके बाद जाके अशोका ने बुद्धिज्म को अडॉप्ट किया था? सो वो किया था ऑप्शन डी उपा गुप्ता ने किया था। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होता है। नेक्स्ट है लंगर सिस्टम। देखिए सिख रिलीजन में लंगर सिस्टम जो है वो किसने स्टार्ट किया था? गुरु नानक देव ने, गुरु गोविंद सिंह ने, गुरु अर्जुन देव ने या गुरु अंगद देव ने? सो किया था वो गुरु, वो किया था गुरु नानक ने। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट हो जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है वेदास अबाउट मंत्रा। मंत्रा के बारे में इनमें से कौन से रे, रे, वेदास जो हैं वो बोलते हैं? तो इसका ऑप्शन है ऑप्शन ए, ऋग्वेदा के, ऋग्वेदा में मंत्रास के बारे में बोला है। देखिए हमारे चार वैदिक टेक्स्ट हैं, चार वैदिक टेक्स्ट हैं जिसमें कि हम पढ़ते हैं ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, एक सेकेंड, जिसमें हम पढ़ते हैं ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, अथर्ववेदा एंड सामवेदा। ये चार वेद हैं जिसमें कि अगर पूछे कि जो सबसे पुरानी बुक है वो है ऋग्वेदा, उसके बाद लेटर वैदिक है वो है यजुर्वेदा, अथर्ववेदा एंड सामवेदा। अगर हम ऋग्वैदिक की बात करें इसमें कलेक्शन ऑफ हाइम्स होते हैं जिसमें one one thousand twenty eight hymns हैं। ठीक है, इसमें टेन मंडलाज में इनको डिवाइड करते गया है। अगर हम टेंथ मंडला की बात करें, टेंथ मंडला में क्या है, पुरुष सूक्ता है। पुरुष सूक्ता यानी कि जो जिसमें चार वर्णास के बारे में बताया, जैसे ब्राह्मण्स, क्षत्रियाज, वैश्याज एंड शूद्रास के बारे में। ठीक है, तो ये बुक ऑफ चैंट होती है हमारी ऋग्वेदा। अगर हम बात करते हैं यजुर्वेदा की, देखिए यजुर्वेदा जो है, यजुर्वेदा तो इसमें क्या होता है, यजुर्वेदा में सेक्रीफाइशियल प्रेयर्स होती हैं, सेक्रीफाइशियल प्रेयर्स के बारे में बोला जाता है। तो सेक्रीफाइशियल प्रेयर्स, ठीक है, तो सेक्रीफाइशियल प्रेयर्स, और इसमें भी दो बुक्स को डिवाइड किया गया है, एक है कृष्ण यजुर्वेद, एक है एक है शुक्ल यजुर्वेद, कृष्णा यजुर्वेद एंड शुक्ल यजुर्वेद है। सामवेदा की बात करें तो सामवेदा जो है, सामवेदा बुक ऑफ चैंट्स हैं, जिसमें कि बोला जाता है सामवेदा में जो हैम्स है वो उगात्री जो प्रीस्ट होता है वो उसे गाता है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा जो अथर्ववेद है वो है मैजिकल वाली, ठीक है, मैजिकल फार्मूला की बुक है जिसमें मैजिक्स के बारे में बताया होता है, वो है अथर्ववेदा। ओके, चलो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारा option number A. Next move करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 में, नेपोलियन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? नेपोलियन ऑफ इंडिया कहा जाता है समुद्रगुप्त को, जो हमारा ऑप्शन डी है वो हमारा ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट हिंदू नेपोलियन, देखिए ऊपर था नेपोलियन ऑफ इंडिया, अब यहाँ पे आ गया हिंदू नेपोलियन किसको कहा जाता है? तो हिंदी नेपोलियन कहा जाता है हमारे स्वामी विवेकानंद को, तो ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पे करेक्ट होता है। नेक्स्ट है जय जवान जय किसान और जय विज्ञान। अभी देखिए जय जवान एंड जय किसान अगर आपसे पूछे तो आप बोलोगे लाल बहादुर शास्त्री ने दिया। अगर आगे हम लगा दे जय जवान जय किसान और जय विज्ञान, ये नारा किसने दिया है? तो ये दिया है हमारे अटल बिहारी वाजपेयी ने। अब ये नारा इन्होंने क्यों दिया था? आफ्टर जब हमारा फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था उसके बाद इन्होंने ये नारा दिया था जय जवान जय किसान एंड जय विज्ञान। विज्ञान यानी कि हमारी टेक्नोलॉजी से रिलेट करता है। Credit for remarriage act इनमें से किसको जाता है? तो वो जाता है हमारे ईश्वर चंद्र विद्यासागर को। सो, यहाँ पे राजा राम मोहन रॉय को जाता है ब्रह्मो समाज के लिए। तो आपने इनमें कंफ्यूज नहीं होना है, ब्रह्मो समाज जो है इन्होंने किया था एंड उसके बाद सती सिस्टम की बात भी इन्होंने की थी, बट री मैरिज एक्ट यानी कि विडो जो है वो फिर से शादी कर सकते हैं, री मैरिज एक्ट जो है वो इन्होंने डाला था, तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर से रिलेट है। Who is known as Bharat Kokila? Bharat Kokila इनमें से किसको कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखिएगा। तो वो कहा जाता है हमारी सरोजनी नायडू को। सरोजनी नायडू को भारत कोकिला भी कहा जाता है। Okay, who build the G T trunk road, किसने इनमें से बिल्ड किया था जी टी ट्रंक रोड? ये किया था शेर शाह सूरी ने, जिसको पहले सड़क ए आजम भी बोला जाता है। सड़क ए आजम भी इसको पहले बोला जाता था, तो ये किया था शेर शाह सूरी ने। नेक्स्ट है यूनेस्को ने आ, कलिंगा अवार्ड इनमें से किस फील्ड में देते हैं? क्या वो साइंस में, हेरिटेज में, सोशल वेलफेयर में या आर्ट एंड कल्चर में? देखिए यूनेस्को से अगर आप बोलेंगे तो आप बोलेंगे हेरिटेज साइट है, बट नहीं, इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है साइंस की फील्ड में, option A correct. First state which has been establish on the basis of language, कौन सी स्टेट है जो पहले लैंग्वेज के बेसिस पे बनी थी? तो ये है option number D, that is Andhra Pradesh. 1953 में बनी थी। उसके बाद जो है 1955 में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया, जिसमें बोला गया स्टेट बनेगी on the basis of languages. इसमें जो आंध्र प्रदेश में पोट्टी श्रीरामुलु नाम के एक इंसान थे, जो एक लीडर थे, जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया, इन्होंने 54 हंगर डे स्ट्राइक रखी ताकि जो आंध्र प्रदेश है उसको स्टेट की लैंग्वेज के बेसिस पे एक स्टेट बना दिया जाए। काफ़ी सारी कमेटीज़ बनी, जैसे जेवीपी कमेटी बनी है, जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल, पोट्टी श्रीरामुलु की कमेटीज़ बनी है। उसके बाद फजल अली कमीशन बनी है जो कि स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट को सपोर्ट करती थी, बट जेवीपी कमेटी सपोर्ट नहीं करती थी state reorganisation on the basis of language पे। तो पहली स्टेट बनी है आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है सिटी ऑफ लॉक्स किसको कहा जाता है? तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है option number B, that is Aligarh. Aligarh को सिटी ऑफ लॉक्स कहते हैं। Who among the following was the first Tirthankara? जो फर्स्ट तीर्थंकरा है वो कौन है? तो वो है ऋषभ देव। ऑप्शन ए जो है वो हमारा करेक्ट है। ऋषभ देव जो है वो फर्स्ट तीर्थंकराज हैं जैन, जैनिज्म फॉलोअर्स के। ठीक है, चलो नेक्स्ट है who among the following Delhi Sultanate rule broke the power of Chalisa. Chalisa जो है वो किसने ब्रोक किया था पावर? देखिए वो बनाया था तो इल्तुतमिश ने बनाया था, उसको ब्रोक किया था बलबन ने, गयासुद्दीन बलबन ने उसे ब्रोक किया था। Battle of Haldighati last question है हमारा। बैटल ऑफ हल्दी घाटी कब फाउट किया गया था? तो वो किया गया है 1576 में। It was fought between Rana Pratap of Mewar, Mughal emperor Man Singh Ajmer का, अमेर का। सो ये थे हमारे टॉप क्वेश्चंस जिसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ों को डिस्कस किया है। एंड होपफुली आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। एंड uh, इसके बाद जो है हम करंट अफेयर सीरीज़ भी जो है हमारी चल रही है, जिसमें हम उसको एक्सप्लेनेशन विद एमसीक्यूज़ भी कर रहे हैं। सो आज आ, आपको हमने जीएस के एमसीक्यूज़ लाए हैं। सो पढ़ते रहिए, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you and bye bye.